Hi friends, welcome to easy life with Sangeeta. बच्चे हों या बड़े, पास्ता सभी को पसंद होता है। पास्ता का नाम सुनते ही सभी के मुंह में पानी आने लगता है। तो फिर चलिए देर किस बात की, स्टार्ट करते हैं ये बहुत ही सिंपल तरीके से टेस्टी पास्ता बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये पास्ता लिया है, एक कप पास्ता है। मैंने ये पैनी पास्ता लिया है, आपके पास जो भी पास्ता हो वो आप ले सकते हैं। तो अब हमें पास्ता को बॉईल करना है। तो यहाँ पर ये एक लीटर पानी मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। पानी अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसमें एक चम्मच ऑयल डाल दिया है और ये पास्ता हम इसमें डाल देते हैं। जब पानी बहुत ही अच्छे से गर्म हो जाए तभी आप पास्ता डालें। ऑयल डालने से पास्ता चिपकता नहीं है, चिपका चिपका नहीं बनता, एकदम खिला खिला बढ़िया उबल के तैयार होता है, इसलिए मैंने ऑयल डाला है। अब इसे आप हाई फ्लेम पर उबलने दीजिए, लगभग दस मिनट तो इसे उबलने में लगेंगे ही। बीच बीच में एक दो बार इस तरीके से इसे चलाना बहुत ही ज़रूरी है। अब यहाँ पर ये जो पास्ता है ना, फूलने लगा है, पहले से थोड़ा सा ये फूलता जा रहा है। अभी थोड़ा सा और हम इसे पकाएंगे। वैसे पास्ता जो है उसे हमें पूरा हंड्रेड परसेंट यहाँ पर उबालना नहीं है, लगभग एट्टी से नाइन्टी परसेंट तक ही हम इसे उबालेंगे। बाकी का बचा हुआ जब हम इसे सब्जी वगैरह के साथ पकाएंगे तब ये तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर ये देखिए, ये परफेक्टली कुक हो चुका है, जितना हमें चाहिए उतना ये उबल चुका है। मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, जब मैं इस तरीके से इसे कट कर रही हूँ ना, तो इसमें एक हल्की सी लेयर रहनी चाहिए। तो हमें ऐसा ही पास्ता चाहिए, एकदम बहुत ज़्यादा पका हुआ पास्ता नहीं चाहिए। अब पास्ता तैयार है, हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और पानी से अलग कर लेना है इसे। तो यहाँ पर एक छलनी में मैंने इसे निकाल लिया है और अब मैंने यहाँ गैस पर रखी है एक कढ़ाई। अब कढ़ाई में मैंने टू टेबल स्पून ऑयल डाला है। ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ लहसुन। तो यहाँ पर एक चम्मच लहसुन डाला है। लहसुन को मैंने बारीक कट करके डाला है। इसे हल्का सा भून लेंगे। और अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज। तो लगभग तीन चम्मच के करीब मैंने इसमें प्याज डाली है, बारीक कट करके ऐड किया है प्याज को। और प्याज को भी थोड़ा सा भून लेना है। प्याज को ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। प्याज को लगभग आधा एक मिनट तक मैंने इस तरीके से भून लिया है। और अब इसमें हम और सब्जियां ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसके अंदर जा रही है गाजर। गाजर को बारीक कट करके डाला है, तीन चम्मच गाजर ऐड की हैं। और एक चम्मच इसमें डाल दी हरी मिर्च बारीक कटी हुई। इन्हें भी भून लेते हैं थोड़ा सा। गाजर को लगभग हम आधा मिनट तक इस तरीके से भून लेंगे। और अब इसके बाद मैं इसमें डालूंगी शिमला मिर्च। तो ये बारीक कटी हुई शिमला मिर्च इसके अंदर जा रही है, ये भी तीन चम्मच है। और ये जा रहे हैं बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर मैंने चार चम्मच डाले हैं। टमाटर थोड़े ज़्यादा डालेंगे तो अच्छे लगेंगे इसमें। अब सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और इन सब्जियों को हमें थोड़ी देर के लिए पकाना है।
तो यहाँ पर इन सब्जियों को हल्का सा हम सॉफ्ट करेंगे। तो इसके लिए पहले मैं इसमें डाल देती हूँ नमक। तो ये जा रहा है इसके अंदर आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच इसमें डाला है मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड की है, आधा चम्मच मिक्स हर्ब, आधा चम्मच ऑरिगेनो। अगर आपके पास मिक्स हर्ब नहीं है तो आप केवल ऑरिगेनो डाल दीजिए। अगर ऑरिगेनो भी नहीं है तो आप इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद जो आपके पास गरम मसाला है घर में वो आप डाल दीजिए। अब सारी चीज़ें मैंने अच्छे से मिक्स कर ली हैं। ये देखिए सारे मसाले इसमें मिक्स हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इससे। और जो सब्जियां हैं ना वो भी हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब मैंने यहाँ पर इन्हें दो मिनट तक कुक कर लिया है और सब्जियाँ सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे बच्चों का बहुत ही फेवरेट टमाटो सॉस। तो ये दो चम्मच भर के इसके अंदर टमाटो सॉस, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा हमारे पास्ता में। तो इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया कलर भी आप देख ही सकते हैं कितना सुंदर आ रहा है ना। और अब जो पास्ता हमने तैयार किया था ना बॉईल करके, वो हमें इसके अंदर डाल देना है। तो ये पास्ता इसके अंदर, ये देखिए पास्ता बिल्कुल भी नहीं चिपका है, एकदम खिला खिला पास्ता है। पास्ता को इसमें बहुत ही अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और अब मीडियम फ्लेम पर लगभग दो से तीन मिनट तक हमें इसे इसी तरह पकाना है। अब ये पास्ता यहाँ पर पूरी तरीके से कुक हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो बीच-बीच में आपको इस तरीके से इसे चलाते रहना है। ये पास्ता का कलर आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा आया है और पास्ता से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। बहुत ही यमी पास्ता ये हमारा बनके तैयार हो रहा है। और अब यहाँ पर पास्ता को हमने दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लिया है। पास्ता पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कीजिए और पास्ता को गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। ये देखिए बहुत ही टेस्टी है ना, बहुत ही सिंपल ये टेस्टी पास्ता बनाना, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल पास्ता आप आसानी से अपने घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को पसंद आता है। तो एक बार तो इस पास्ता को ट्राई करना बनता ही है। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।